दोस्तो रेडमी लांच करने वाले आपने रेडमी नोट 11 प्रो 4G स्मार्टफोन को 9th of March को इंडिया में और दोस्तो इसी स्मार्टफोन को लांच से पहले इसी स्मार्टफोन के इंडियन प्राइस को लीग कर दया जा चुका है तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा इसी स्मार्टफोन के लिग प्राइस इस स्पासिफिकेशन एंडियन लांच डेट के बारे में तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो मा बने रेगारे इंड तक चलिए शुरू करते हैं यहाँ आपको कुछ इस तरह का डिजाइन देखने को मिलेगा बैक साइड में टॉप में कैमरा मॉडूल है और सेंटर पंचोल के साथ में आपको डिस्पले देखने को मिलेगा लेंगा लेंज टू मेगापिक्सल लेंज और डप सेंसर टेपसर फ्रेंट केमरा हैं यहाँ आपको 16 मेगापिक्सल को देखने को मिलेगा सेंटर पशुल के साथ में पावामेंस के लिए यहाँ मेटेक का हिलोगी 96 प्रोसेसर देखने को मिलेगा 6GB 8GB LPDDR4X RAM देखने को मिलेगी 64GB 128GB UFS 2.2 storage देखने को मिलेगा 5000 image की बैटरी देखने को मिलेगी 67W की fast charging देखने को मिलेगी dual stereo speakers यहाँ आपको देखने को मिलेगा high-res audio certified होगा यहाँ आपको देखने को मिलेगा जो कि Android 11 पर बेज लोगा dual 4G वोल्ट यहाँ आपको देखने को मिलेगा एन NFC का support देखने को मिलेगा एन यह Redmi का smartphone है तो यहाँ आपको आय प्लास्चर भी देखने को मिलेगा side mounted fingerprint scanner देखने को मिलेगा 3.5 mm headphone jack देखने को मिलेगा liquid cooling technology यहाँ आ linear vibration motor यहाँ आपको देखने को मिलेगी एन इस smartphone आपको तीन कलर विंट्स में इंडिया में देखने को मिलेगा gray white gray polar white and star blue color में बात करें इस smartphone के Indian price की तो दोस्तों leaks की माने तो यह smartphone आपको इंडिया में 17 से 19,000 रुपे के price में देखने को मिलेगा एन दोस्तों इस smartphone का starting price होने व Redmi Note 11 Pro 4G smartphone के बारे में बताना चाहता था आज की वीडियो के लिए इतना ही वीडियो पसमें दाए वीडियो को लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना और मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैन जबारत